हेलो फ्रेंड्स, मेरे किचन में आपका स्वागत है और आज आपके लिए मैं लेके आई हूँ Aloo Paneer Sandwich. और इसको बनाने के लिए मैंने लिया है तीन बड़ी साइज़ के आलू। इसे मैंने पहले से ही उबाल लिया है और ठंडा होने के लिए रख दिया है। और अब बैटर तैयार कर लेते हैं। मैंने 300 ग्राम जितना बेसन लिया है और हाफ़ टी स्पून हल्दी और स्वाद अनुसार नमक और हाफ़ टी स्पून मैंने हींग डाल दी है और अच्छी तरह से मिक्स करके अब हमें धीमे धीमे करके पानी डालते जाना है। मैंने यहाँ पे एक कप जितना पानी लिया है और बेसन को चलनी से चाल के ही आप यूज़ करिए, नहीं तो इस तरह से लम्स पड़ जाएँगे, कोई बात नहीं। इसके बाद भी आप प्लास्टिक की छलनी हो, नहीं तो किसी भी छलनी में हमको छान लेना है इस तरह से। और ये रेडी हो गया है हमारा बैटर। मैंने यहाँ सौ ग्राम जितना धनिया ले लिया है और इक्वली हमको पुदीना भी ले लेना है। और दो पीस मैंने तीखी मिर्ची ले ली है और एक नींबू का रस ले लेना है और ग्राइंड कर लेना है। और अब हमें लाल चटनी के लिए लिया है आदू और लहसुन की कलियाँ लेनी है 50-50 ग्राम। और मैंने यहाँ पे एक चम्मच पीसी हुई शुगर ले लेनी है हमको और एक छोटी चम्मच हमको लाल मिर्च ले लेनी है और डेढ़ चम्मच विनेगर ले लेना है और ग्राइंड कर लेना है। ये चटनी हमारी रेडी। और अब हमारा आलू ठंडा हो चुका है। उसकी मैंने पतली पतली स्लाइस कर ली है। आप इससे भी पतली कर सकते हैं इस तरह से, ये देखिए। और अब पनीर की स्लाइस भी कर लेनी है इस तरह से। और तेल गरम होने के लिए रख दे रहे हैं। अब मैंने आलू की स्लाइस ले ली है। मैंने उस पर लहसुन की चटनी इस तरह स्प्रेड कर दी है। ये हमारी चटनी थोड़ी मीठी, थोड़ी तीखी, बहुत ही स्वादिष्ट है। और अब दूसरी स्लाइस लेके रख देना है उस पर ही। और अब हमें हरी चटनी भी इस तरह स्प्रेड कर देनी है तीखी और मीठी चटनी के साथ। अब पनीर और अब इसके ऊपर हमको कवर कर देना है इस तरह से। और अब दूसरा भी तैयार कर लेते हैं। ये हो गया रेडी। और अब हम बेसन में इसको डुबो के इस तरह से पहले हमको चारों साइड लगा लेना है, फिर ऐसे डुबो के डाल देना है। ये देखो हमारा दोनों हो चुका है। अगर आपको क्रिस्पी पसंद है तो इसको आप धीमी आंच पे आप ब्राउन होने दें। खाने में आपको बहुत ही टेस्टी लगेगी। और ये देखिए हमारा रेडी हो गया है। मेरी डिश आपको पसंद आई तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank.